देखो, इसे एक तरीके का SCAM ही कह सकते हैं, क्योंकि अगर मैं wazirx के अंदर अपनी कोई भी crypto सेल करना चाहता हूं तो मुझे उसे लॉस में ही सेल करना पड़ेगा। मेरे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। दूसरा ऑप्शन सिर्फ ये है कि मैं सेल ही ना करूं। तो यहाँ पर देखो, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, अगर मैं फंड्स पे क्लिक करता हूँ तो मेरे पास यहाँ पर BNB है और WRX है। तो BNB मेरे पास यहाँ पर दो सौ चौरानवे रुपये की है, सिंपल सी बात है, दो सौ चौरानवे रुपये की BNB है। अब अगर मैं इसे सेल करना चाहता हूँ, ठीक है, INR में कन्वर्ट करके और बैंक अकाउंट में अपने पैसे ट्रांसफर करना चाहता हूं, तो मेरे पास यहां पर दो रास्ते हैं। दो रास्तों में से एक रास्ता तो बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड, मेरा कट कटा के लॉस हो आके पैसे मिल जाएंगे। दूसरा रास्ता है थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड वाला, जिसके अंदर थोड़ी सी मुझे जद्दोजहद करनी पड़ेगी, उसके बाद भी झेलना तो लॉस पड़ेगा ही पड़ेगा, उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। तो पहला रास्ता क्या है? पहला रास्ता यह है कि मैं ये जो क्विक बाय है इस पर क्लिक करता हूँ, यहाँ सर्च पे क्लिक करता हूँ और BNB ये आ गया वो टोकन, उस पर क्लिक, बाय पे क्लिक करता हूँ और ये जो सेल है इस पर क्लिक करता हूँ, हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ। मेरे पास आपको मैंने दिखाया था, दोबारा दिखा देता हूँ, करंट बैलेंस क्लिक करके दो सौ चौरानवे रुपये के हैं, आपने देख लिया। अब मैं इसे हंड्रेड परसेंट क्लिक करके सेल करने जाता हूँ तो मुझे कितने मिलेंगे, दो सौ बानवे रुपये। सीधा चालीस रुपये एकदम से मेरे कट गए, सीधा बयालीस रुपये, फोर्टी टू रुपीज़ सीधा कट गए। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बयालीस रुपये क्या ही बड़ी बात हो गई, तो परसेंटेज का यहाँ पर ध्यान दीजिए। मेरे पास दो सौ चौरानवे रुपये थे तब मेरे बयालीस रुपये कटे हैं। अगर वहीं बीस हज़ार रुपये या तीस हज़ार रुपये होते तो उस परसेंटेज के हिसाब से चार सौ पाँच सौ रुपये सफाचट हो चुके होते। मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा प्रैक्टिकली और दिखा देता हूँ। ये देखो, ये जो बाइनेंस कॉइन है इसका प्राइस क्या चल रहा है, उन्नीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये मान लेते हैं, ठीक है, फोर्टी नाइन पचास रुपये मान लेते हैं, nineteen thousand nine hundred fifty rupees. मैं सेल करने जाता हूँ, हंड्रेड परसेंट करता हूँ, प्रीव्यू पे क्लिक करता हूँ तो मेरे nineteen thousand six hundred fifty three rupees fifty मान लेते हैं, इस प्राइस पे मेरे ये सेल हो रहे हैं। मतलब सीधा चार सौ रुपये कम, सीधा चार सौ रुपये कम। सीधे सीधे शब्दों में मैं आपसे कहूं तो मेरे पास दस रुपये हैं, दस रुपये की एक चीज़ है और मैं जब उसे बेचने जाता हूं उसका प्राइस दस रुपये ही है, लेकिन जब मैं उसे बेचने जा रहा हूं तो मुझे उसे आठ रुपये पे बेचना पड़ रहा है। मेरे पास कोई दूसरा चारा ही नहीं है, मैं कुछ कर ही नहीं सकता, मुझे बेचना ही पड़ेगा उसे घाटे में, अपनी चीज़ को, दस रुपये की चीज़ को आठ रुपये में। वही सेम चीज़ यहाँ पर हो रही है, मैं कुछ नहीं कर सकता, कोई दूसरा ऑप्शन यहाँ पर है ही नहीं। आप देख सकते हो हंड्रेड परसेंट क्लिक करके प्रीव्यू सेल और स्लाइड टू कंफर्म, तुरंत ये सेल हो जाएगा और कट कटा के मेरे पास सीधा मेरे पास दो सौ बानवे रुपये आ जाएंगे, सीधा चालीस रुपये घट जाएंगे मेरे।
और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि एक तो यहाँ पर फीस और चार्जेस तो लग ही रहे हैं, ऑब्वियस सी बात है, फीस लग रही है 0.4% और टीडीएस लग रहा है 1% जो गवर्नमेंट हमसे लेती है, ऑब्वियस सी बात है। लेकिन टीडीएस और फीस मिला दी जाए तो बयालीस रुपये तो नहीं बनते। बयालीस रुपये इसलिए बन रहे हैं क्योंकि मेरा ये जो प्राइस पे चीज़ सेल हो रही है ना, ये उन्नीस हज़ार छः सौ तिरपन रुपये पे सेल हो रही है, लेकिन इसका मार्केट प्राइस है उन्नीस हज़ार नौ सौ। मुझे सीधा चार सौ रुपये कम में अपने बी एन बी टोकन को सेल करना पड़ रहा है। ये प्राइस डिफरेंस आता है और हमें नहीं पता कि wazirx ये प्राइस डिफरेंस कर रहा है। उन लोगों का ये कहना है कि हम आपको बेस्ट प्राइस सेलिंग का देते हैं, जिस प्राइस पे लास्ट बार ये बी एन बी सेल आउट करी गई थी उस प्राइस पे हम आपको सेल करने का मौका देते हैं। लेकिन हमें नहीं पता कि अंदर खाने ये जो wazirx वाले हैं ये खुद ही हमसे कम प्राइस पे खरीदते हों और बाहर इंटरनेशनल मार्केट में उसे ऑब्वियसली जो प्राइस चल रहा है उसका उस प्राइस पे बेचते हों। हमसे खरीदते हैं दस रुपये की चीज़ आठ रुपये में और फिर बाद में उसे क्या पता दस रुपये का ग्यारह रुपये पे बेच रहे हैं या दस का दस पे ही बेच रहे हैं और पैसे बना रहे हैं, हमें नहीं पता, हम नहीं जान सकते। तो यहाँ पर इस तरीके से ये पहला ऑप्शन होता है, अगर मैं अपना बी एन बी सेल करना चाहता हूँ तो, बैंक अकाउंट में अपने पैसे लेना चाहता हूँ तो, जिसमें मुझे खड़े बयालीस रुपये का लॉस आपके सामने दिखाई दे रहा है। दूसरा ऑप्शन ये है कि मैं फंड्स पे जाऊं, बी एन बी जो ये है इस पे क्लिक करूं, अपना ये जो विड्रॉल है इस पे क्लिक करूं और इस अपनी crypto को मैं बाइनेंस पे या किसी और प्लेटफॉर्म पे भेज दूं और वहां सेल करूं, वहां पी टू पी वगैरह लगाऊं या लिमिट ऑर्डर ऑप्शन लगा के कोई ऐसे भी मैं उसे वहां सेल करूं। तो यहाँ पर भी एक रेस्ट्रिक्शन ये है कि अगर मैं सबसे पहले नंबर में अगर मैं अपना ये विड्रॉ करना चाहता हूँ जो बी एन बी है, तो मुझे कभी भी ज़िंदगी में, अगर ऑब्वियस सी बात है जब आप wazirx के अंदर ट्रेडिंग वगैरह करने जाओगे तो I N R deposit भी करोगे। अगर आपने I N R ये है, I N R deposit पे क्लिक करके डिपॉजिट पे यहाँ पर क्लिक करके तीन ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पर अभी लोडिंग हो रहे हैं, तीन ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, एक दो तीन। अगर इन तीनों में से ये जो दो ऑप्शन हैं, अगर इन दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन आपने इस्तेमाल कर लिया तो आपका खड़े खड़े जो पी टू पी वाला ऑप्शन है और वजीर जो crypto विड्रॉल वाला ऑप्शन है, cryptocurrency विड्रॉल वाला जो ऑप्शन है, वो तुरंत ही ब्लॉक हो जाता है, वो वापस इनेबल भी नहीं होता। कुछ भी आप कर लो, wazirx कह चुका है कि हम कर देते हैं ब्लॉक, ठीक है। अगर आपने इन दोनों में से किसी भी एक ऑप्शन से I N R कर लिया डिपॉजिट, तो अगर आपने नहीं चाहते उन्हें ब्लॉक करना तो आपको ज़िंदगी में कभी भी सिर्फ और सिर्फ wazirx पी टू पी से ही यहाँ पर जो है ट्रांजैक्शन करनी है। क्या होगा कि आप पी टू पी से यू एस डी टी खरीदेंगे और फिर उस यू एस डी टी से आप कोई दूसरी crypto खरीद सकते हैं उसी सेम यू एस डी टी से। कैसे? आपको यहाँ पर एक्सचेंज पे जाना है और ये यू एस डी टी पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप यू एस डी टी की ही मदद से कोई दूसरी crypto खरीद सकते हैं। मान लेते हैं आप बी एन बी ही खरीदना चाहते हैं तो आपके पास यू एस डी टी होंगे, आप इस पे क्लिक करके आप यहाँ पर बाय करके अपनी यू एस डी टी से ही बी एन बी खरीद सकते हैं। तो ये चीज़ होती है, लेकिन उसके लिए आप ज़िंदगी में कभी भी जो डिपॉजिट है वो बैंक ट्रांसफ़र मोड से करना ही मत, सिर्फ wazirx पी टू पी से करना, नहीं तो आपके crypto विड्रॉल्स बंद हो जाएंगे और पी टू पी भी बंद हो जाएगी। तो अब अगर मैं अपना बताऊं, मैं अपना सिनेरियो बताऊं, तो मेरे ये जो बी एन बी कॉइन है, ये जो दो सौ चौरानवे रुपये की मेरी crypto है, अगर मैं इसे सेल करना चाहता हूं तो मुझे घाटे में ही सेल करनी पड़ेगी, दूसरा कोई चारा नहीं है। मैंने आपको दो तरीके बताए, पहला तरीका क्विक बाय पे करके और मैं यहाँ जाके बी एन बी अपनी सेल कर दूं, सीधा ही बयालीस रुपये का लॉस खा के मैं बैठ जाऊं। दूसरा तरीका, मैं अपनी इस crypto को चाहूँ सेल कहीं और ट्रांसफ़र करूं और वहाँ सेल करूं, विड्रॉ करूं, बेसिकली अपनी इसको विड्रॉ करूं, लेकिन ये तरीका मैं नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि मैं डिपॉजिट कर चुका हूं बैंक ट्रांसफ़र से, तो मेरे विड्रॉल हैं ब्लॉक, मैं कर ही नहीं सकता प्रोसीड, और मतलब एड्रेस वगैरह सब डालने के बाद भी मैं विड्रॉल नहीं कर सकता, मेरे ब्लॉक हैं, मैंने ट्राई करा नहीं होते विड्रॉल। तो मेरे पास सिर्फ एक तरीका है, आपके पास भी अगर एक ही तरीका है तो मैं आपको एक तरीका और बताता हूँ, आप इसे सेल ही मत करो, इसे शांति से रखा रहने दो ऐसे के ऐसे ही, कुछ छुआ छेड़ करो ही मत। जैसे मान लेते हैं मैंने तीन सौ रुपये की crypto खरीदी, अब वो हो गई है साढ़े तीन सौ रुपये की। अब अगर मैं उसे सेल करने जाऊं तो थोड़ा बहुत बीस तीस रुपये चालीस रुपये का लॉस होता भी है, तो मेरा दस रुपये का तो चलो प्रॉफिट हो रहा है। अगर मैं वैसे करता हूं तो तो ठीक है, अगर मैं वैसे नहीं करता तो मेरा यहाँ पर घाटा ही घाटा है, फ़ायदा है ही नहीं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। सॉल्यूशन ये है कि आप crypto को होल्ड करके बैठे रहें, सेल ही ना करें, और अगर सेल करते हैं तो आपको लॉस में ही सेल करनी पड़ेगी, दूसरा कोई तरीका आपके पास नहीं है। तो ये यहाँ पर wazirx, मैं, मैं इसे पर्सनली क्या कहूँ, SCAM तो कहना थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन एक तरीके से SCAM जैसा ही वाइब आ रही है, क्योंकि मुझे अपनी crypto को कम प्राइस पे ही बेचना पड़ रहा है। इक्कीस हज़ार की ये है, इक्कीस हज़ार चार सौ रुपये की, और मुझे इसे बेचना पड़ रहा है इक्कीस हज़ार एक सौ रुपये में। लगभग हर बार चार सौ रुपये का, चार सौ रुपये के आसपास का प्र-, मतलब अंतर आ रहा है यहाँ पर। तो ये चीज़ थोड़ी सी अजीब है। और व-, wazirx तो हमसे ये कहता है कि मैं ज-, हमारा जो प्लेटफॉर्म है वो बेस्ट प्राइस देता है, ये देता है, वो देता है, लेकिन हमें नहीं पता, मैं क्वेश्चन मार्क लगा रहा हूँ, हमें नहीं पता कि क्या पता wazirx हमसे उसी प्राइस पे ख़रीदता हो और इंटरनेशनल मार्केट में किसी और प्राइस पे बेचता हो, बीच में प्रॉफिट कमाता हो, हम कुछ भी नहीं कह सकते। लेकिन सॉल्यूशन यही है कि आप यहाँ पर होल्ड करके बैठे रहो, होल्ड करके इसको शांति से बैठे रहो, और जब इसका प्राइस ज़्यादा हो जाए, जैसे मैं दो सौ चौरानवे की जगह ये साढ़े तीन सौ की हो जाए, तब मैं इसे सेल करूं तो मैं फ़ायदे में जाऊंगा, अदरवाइज़ तो मेरा घाटा ही घाटा है। मैं सेम प्राइस पे खरीद के सेम प्राइस पे बेच भी देता हूं तब भी मेरा घाटा है, ठीक है। और इस पे मत जाना चालीस बयालीस रुपये के ऊपर, क्योंकि अगर ये दो सौ चौरानवे की जगह बीस तीस हज़ार रुपये की होती तो परसेंटेज के हिसाब से चार सौ पाँच सौ रुपये का लॉस हो जाता तुरंत। तो ये एक फैक्टर है। अगर एक डेढ़ लाख रुपए की होती तो आप सोच ही सकते हो दो तीन हज़ार रुपये का लॉस हो जाता। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो इतना ही था इस वीडियो में। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी वैल्यू मिली, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिए, डिस्क्रिप्शन में पहली ही लिंक है।
और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। हाँ, ये लाल सब्सक्राइब का बटन दबा के चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।